हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add IndiaMART leads to HubSpot CRM as contacts. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप IndiaMART और HubSpot CRM को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे IndiaMART पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को आप HubSpot CRM में एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं। मान लीजिए आप एक सेलर हैं, आप इस्तेमाल करते हैं IndiaMART का। जब भी आपको कोई नया प्रोडक्ट की क्वेरी रिसीव होती है, कोई नई लीड रिसीव होती है IndiaMART से, तो उसी सेम लीड को आप HubSpot CRM में एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं। अब ये करने के आपके पास दो तरीके हैं, या तो मैनुअली कॉपी करके आप बार-बार HubSpot CRM में एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करें, या तो आप यूज कर लें Pabbly Connect का। अब Pabbly Connect की मदद से हम इस पूरी की पूरी प्रोसेस को ऑटोमेट कर देंगे, IndiaMART और HubSpot CRM के बीच में कनेक्शन, एक integration बना के। इसके बाद IndiaMART पे जब भी आपको कोई नई लीड रिसीव होगी, ऑटोमेटिकली सेम लीड जाके HubSpot CRM में एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगी। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए बनाते हैं एक ऐसा ऑटोमेशन IndiaMART और HubSpot CRM के बीच में कि जैसे ही IndiaMART पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो same lead as a contact जाके क्रिएट हो जाएगी HubSpot CRM में। और ये पूरी की पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से HubSpot CRM और IndiaMART के बीच में कनेक्शन, एक integration बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन वर्कफ्लो क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये 5 मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको यहाँ पे सेटअप करना है एक नया वर्कफ्लो। तो राइट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा क्रिएट वर्कफ्लो का, तो जाना आपको क्रिएट वर्कफ्लो पे और एक नया वर्कफ्लो आपको यहाँ पे बनाना है। तो क्लिक करते हैं हम क्रिएट वर्कफ्लो की बटन पे और इस वर्कफ्लो को मैं एक नाम देता हूं, मैं इसको नाम देता हूं IndiaMART automation. देखिए मैंने इस वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम दे दिया है। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर, तो मेरा फोल्डर है होम, आप चाहे तो कोई और भी फोल्डर यहाँ पे चूज कर सकते हैं। और क्लिक कर दिया मैंने क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो सबसे पहले आपको चूज करनी है अपने ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि होने वाली है IndiaMART। IndiaMART पे नई लीड जैसी रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा। तो चूज करता है हमारी एप्लीकेशन, यहाँ पे मैं टाइप करता हूं IndiaMART।
और देखिए ये है हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन IndiaMART. अब IndiaMART पे क्या हो रहा है, IndiaMART पे नई लीड हमको रिसीव हो रही है, तो ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू लीड। जैसे ही IndiaMART पे नई लीड आएगी इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। अब IndiaMART का अकाउंट आपको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से, तो जाना आपको कनेक्ट पे, फिर मैंने क्लिक किया ऐड न्यू कनेक्शन पे। अभी हमसे पूछ रहा है CRM की, तो CRM की के लिए आपको जाना पड़ेगा अपने IndiaMART के अकाउंट पे। CRM की आपको वहीं से मिलेगी, वो CRM की आपको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना है, तभी IndiaMART का अकाउंट कनेक्ट होगा Pabbly Connect से। अब लेफ्ट हैंड साइड पे आप IndiaMART के अकाउंट पे एक ऑप्शन देख रहे होंगे सेटिंग्स का, क्लिक करना आपको सेटिंग्स पे, फिर आपको जाना अकाउंट सेटिंग्स पे और फिर आपको एक ऑप्शन दिखेगा CRM API का indiamart.com का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो CRM API की आपको यहाँ पे दिख रही होगी, यही API की आपको कॉपी करनी है। अगर आपकी API की जनरेट नहीं है तो आप नई API की यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। मेरी की ऑलरेडी जनरेटेड है तो मैं इसको कॉपी करूंगा, वापस जाऊंगा अपने Pabbly Connect के वर्कफ्लो में, यहाँ पे इसको करूंगा मैं पेस्ट, और जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो मेरा IndiaMART का अकाउंट आप देखेंगे कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद जैसे ही अब मैं save and send test request के बटन पे यहाँ पे क्लिक करूंगा तो जो भी लेटेस्ट लीड होगी उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। वो लीड जो आखिरी बार मुझे रिसीव हुई थी IndiaMART पे, उसकी सारी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो क्लिक करते हैं हम save and send test request की बटन पे, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। तो देखिए हमको यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। जो भी मेरी लेटेस्ट लीड मेरे को रिसीव हुई थी IndiaMART के अकाउंट पे उसकी डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी है। तो देखिए ये था हमारा subject requirement for one kilowatt commercial on grid power system, ये थी हमारी क्वेरी आईडी, सेंडर स्टेट थी मध्य प्रदेश, सेंडर का नेम भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, सेंडर का नेम था डेमो यूजर, ये था उनका कॉन्टैक्ट नंबर। इसके बाद हमको सेंडर की ईमेल आईडी भी रिसीव हुई है demo at the rate dot com, ये थी सेंडर की सिटी भोपाल, एड्रेस था भोपाल मध्य प्रदेश। प्रोडक्ट का नेम भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये था हमारे प्रोडक्ट का नेम। इसके बाद भी सारी डिटेल्स आपको दिख रही होंगी कि देखिए 10 क्वांटिटी यहाँ पे चाहिए थी इस पर्टिकुलर पर्सन को, मैसेज भी आपको यहाँ पे रिसीव हो चुका है। इसके बाद क्वेरी का टाइम भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो पूरा ऐसा रिस्पॉन्स हमको यहाँ पे कैप्चर हो चुका है Pabbly Connect के पास। तो इस तरीके से हमने IndiaMART के अकाउंट को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है Pabbly Connect से। अब जैसे वहां पे नई लीड आएगी डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो सही से काम कर रहा है। हमने IndiaMART के अकाउंट को कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब चलता है हमारी एक्शन स्टेप की तरफ। जैसे ही IndiaMART पे नई लीड आती है तो सेम लीड को मैं HubSpot CRM as a contact create करना चाहता हूँ। तो एक्शन एप्लीकेशन मेरी होगी HubSpot CRM। यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन और एक्शन इवेंट मेरा होगा क्रिएट अ कॉन्टैक्ट। अब देखिए HubSpot CRM का अकाउंट मैं यहाँ पे कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे और क्लिक करना आपको कनेक्ट विद HubSpot CRM पे। अब देखिए HubSpot CRM का अकाउंट मेरा ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, तो यहाँ से मेरे को अपना अकाउंट चूज करना है और जैसे मैं चूज अकाउंट पे क्लिक करके ऑथराइजेशन प्रोवाइड कर दूंगा Pabbly Connect को, तो आप देखेंगे जो मेरा HubSpot CRM का अकाउंट है वो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से।
अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे ढेर सारी फील्ड्स आपके सामने आएंगी, जैसे कि company size, date of birth, complaint, issue, book date, field of study, gender. ये सारी फील्ड्स आपको फिल करनी तो आप कर सकते हैं, पर अगर आपको फिल नहीं करनी है तो केवल जो मैंडेटरी फील्ड है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, और वो हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब IndiaMART से, उसी रिस्पॉन्स का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। अब देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो IndiaMART जो कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको आपकी प्रीवियस स्टेप से मिला है वो पूरा आपको यहाँ पे दिखने लग जाएगा। आप चाहें तो डेटा यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। अब देखिए जैसे मैं एट द रेट पे यहाँ पे क्लिक करूंगा तो देखिए जो सेंडर ईमेल है, जो पर्सन का मेल एड्रेस है, उसको मैंने यहाँ पे मैप कर दिया सर्च करके कुछ इस तरीके से। इसके बाद स्टेटस आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, स्टेटस में रखूंगा एक्टिव। इसके बाद Facebook click ID, Google click ID, इसको आपको फिल करना है तो आप कर सकते हैं। लीड स्टेटस हम रखेंगे न्यू। इसके बाद क्रिएशन डेट एंड टाइम, ये सारी फील्ड्स आपको फिल करनी है तो आप कर सकते हैं। व्हाट्सअप फोन नंबर आप यहाँ पे फिल करना चाहते हो तो कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे वापस मैं डेटा सर्च करूंगा और जो पर्सन का कॉन्टैक्ट नंबर है वो मैंने यहाँ पे कर दिया है फिल कुछ इस तरीके से। इसके बाद आता है job function, marital status, payment status, seniority, start date, work email और फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो जो पर्सन का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है वो भी हम यहाँ पे करेंगे मैप। अब देखिए यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सर्च करूंगा मैं नेम। नेम आप देख रहे होंगे, नेम हमको यहाँ पे फुल मिला है, डेमो यूजर करके पूरा नेम हमको मिला है, पर यहाँ पे हमको फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिल करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे यूज करूंगा पेबली के एक फीचर को जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटर। टेक्स्ट फॉर्मेटर की मदद से जो नेम है पर्सन का, लीड का, उसको हम स्प्लिट कर देंगे दो पार्ट में। तो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा टेक्स्ट फॉर्मेटर, यहाँ पे मैंने चूज कर लिया टेक्स्ट फॉर्मेटर को। एक्शन इवेंट हमारा होगा स्प्लिट टेक्स्ट, और जैसे मैं कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, क्योंकि ये पेबली का इनबिल्ट फीचर है तो आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। वापस हम यूज करेंगे मैपिंग का, जो पर्सन का नेम है उसको यहाँ पे मैं करूंगा फिल। जिस टेक्स्ट को आप स्प्लिट करना चाहते हैं वो टेक्स्ट आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आएगा सेपरेटर, तो सेपरेटर हमारा रहेगा स्पेस। डेमो और यूजर के बीच का जो स्पेस है ये हमारा सेपरेटर रहेगा, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया फिल। सेगमेंट इंडेक्स हमारा रहेगा ऑल, और देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, ये जो पर्सन का नेम है ये स्प्लिट हो चुका है दो पार्ट में। अब यही नेम मैं मैप कर दूंगा HubSpot CRM में। तो क्लिक करना आपको रिफ्रेश फील्ड में, क्योंकि अभी हमने टेक्स्ट फॉर्मेटर का यूज किया तो फील्ड हमको रिफ्रेश करनी पड़ेगी। अब वापस चलते हैं हम नीचे और फर्स्ट नेम में यहाँ पे मैप कर देंगे पर्सन का फर्स्ट नेम। तो टेक्स्ट फॉर्मेटर की मदद से स्प्लिट करा था हमने टेक्स्ट, इसके ड्रॉप डाउन पे मैं करूंगा क्लिक, ये था पर्सन का फर्स्ट नेम डेमो, और यहां से हम मैप कर देंगे पर्सन का लास्ट नेम यूजर। इसके बाद फॉलोअर काउंट और या ईमेल एड्रेस, ये सब आप प्रोवाइड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस देखिए मैंने पहले ही प्रोवाइड कर दिया था वर्क ईमेल में, अगर आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है तो आप यहाँ पे भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए ये है था senders email. Mobile phone number अगर आपको फिर से यहाँ पे फिल करना है तो आप वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, डेटा सर्च करना है। और देखिए ये था पर्सन का कॉन्टैक्ट नंबर, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप कुछ इस तरीके से। फिर आती है पर्सन की सिटी, तो आप हम सर्च करेंगे सिटी, तो देखिए सिटी थी भोपाल।
इसको भी मैंने यहाँ पे मैप कर दिया। इसके बाद आती है स्टेट, अगर आपको स्टेट फिल करनी है तो स्टेट भी आप कर सकते हैं, कंट्री फिल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके बाद की जो सारी फील्ड्स हैं ये मैंडेटरी नहीं है, इसलिए हम इस फील्ड को छोड़ देंगे ब्लैंक। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा तो HubSpot CRM में ऑटोमेटिकली एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा। पर आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया है। तो देखिए जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है, जैसे कि पर्सन का कॉन्टैक्ट नंबर, उनकी मेल आईडी, उनका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है, डेटा ऑटोमेटिकली नए डेटा से चेंज हो जाएगा जब भी हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी आपको IndiaMART से कोई नई लीड रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली नई लीड का name, email, contact number, first name, last name, सारी डिटेल्स अपने आप यहाँ पे आके अपडेट हो जाएंगी और ऑटोमेटिकली HubSpot CRM में एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा, वो भी नई डिटेल्स के साथ। इसलिए मैपिंग करना होती जरूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर यहाँ पे मैं डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देता तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा वर्कफ्लो यहाँ पे काम नहीं करता। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन में यहाँ पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली HubSpot CRM में एक नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो चलते हैं हम HubSpot CRM के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं हम Contacts पे और चेक करते हैं क्या यहाँ पे कोई नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है या नहीं। और देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो चुका है डेमो यूजर के नाम से। ये है उनकी मेल आईडी और जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो और भी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने लग जाएंगी, जो भी डिटेल्स हमने फिल करी थी ऑटोमेशन वर्कफ्लो बनाते टाइम। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो चुका है, लीड स्टेटस भी हमको दिखा रहा है न्यू, ये उनकी मेल आईडी, ये है पर्सन का फर्स्ट नेम और ये है उनका लास्ट नेम। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली तीन स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया जो वर्क करेगा हर 24 आवर्स में, क्योंकि IndiaMART और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, तो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर 24 घंटे में जाके IndiaMART पे नया डेटा सर्च करेगा। अगर वहां पे कोई नई लीड आई होगी तो ऑटोमेटिकली HubSpot CRM में सेम लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर देगा। आप भी अगर इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल। सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आप और भी एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और अपना मनपसंद integration बना सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot pabbly dot com पर, आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching this video.